बच्चों, आज आपका mvpp exam हो गया, उम्मीद है बहुत अच्छा गया होगा। अब हम सॉल्यूशन के साथ आ चुके हैं। चलिए अब question number 1, but in your examination paper यह S.ST का 161 को नंबर था, ठीक है, तो हम 161 से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन क्या है कि who among the following was the author of third Reich of dreams. ठीक है, ये सीधा आपके एनसीईआरटी से लिया गया है। इसका सही आंसर क्या होगा? Charlotte Bedat. Option number 2, option number 2 is your answer. चलिए अब हम अगले क्वेश्चन पे पहुंचते हैं। Who is the author of the social contract? Who is the author of social contract? याद कीजिए French Revolution from your history book, इसमें आप लोगों ने पढ़ा था, ठीक है, सीधे एनसीईआरटी से। इस बार के क्वेश्चंस में आपने देखिए सीधे एनसीईआरटी से कट किया गया, क्वेश्चन पेपर में डाल दिया गया, कोई कुछ भी दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। जिन बच्चों ने पढ़ा होगा, आप सबों ने पढ़ा है, सही से जवाब दिए ही होंगे, मैं जानता हूं। Who is the author of the social contract? कौन है? Rousseau. Option number 1। Is that clear? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम पहुंचते हैं। सीधे ये एनसीईआरटी सारे क्वेश्चंस दिए गए हैं। Who was the first test captain of Indian cricket team? जिन्हें क्रिकेट में थोड़ी सी भी रुचि होगी वह इन्हें जानते होंगे, इस क्वेश्चन का आंसर जानते होंगे, या थोड़ा बहुत जनरल नॉलेज से भी रिलेटेड क्वेश्चन है, आप इसे जीके क्वेश्चन में भी रख सकते हैं। Who was the first test captain of Indian cricket team? तो इसका आंसर क्या है? C K Naidu. C K Naidu. Now question number 164, very very important, it's also from the your history NCERT chapter 1. Period from 1793 to 1794 in France, also referred to as reign of terror. मतलब भय का शासन, आतंक का शासन था। किनके समय में? Is associated with whom among the among the following, किनसे रिलेटेड था यह? याद कीजिए, मैक्समिलियन रॉबर्सपियर, मैक्समिलियन रॉबर्टस्पियर। यह कहां पे है? एनसीईआरटी हिस्ट्री चैप्टर 1। उम्मीद है आप सबों ने सही जवाब दिया होगा इसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 165 बहुत ही इंटरेस्टेड, नाजी चैप्टर से, chapter number chapter number 3। In the context of Nazi Germany, terms such as special treatment and final solution refer to which of the following? किससे रिलेटेड था? Special treatment, special treatment and final solution, ठीक है, refer to which of the following? Tactics to deal with allied power, mass killing of Jews, यहूदियों के, यहूदियों के हत्या से, मास किलिंग से रिलेटेड था। Solution to increase discrimination against Jews या प्रिविलेज ट्रीटमेंट ऑफ ज्यूज। यहाँ पे क्या हुआ था, इन्हें सामूहिक हत्या किया गया था इनका। इसके लिए जो प्लान किया गया, जो मास किलिंग ऑफ ज्यूज था, वही था उनका नाजियों का स्पेशल ट्रीटमेंट या final solution. This final solution is used for Jews, ठीक है, उनकी यहूदियों की हत्या के लिए। इसका सही आंसर क्या होगा? टू। 165 का सही आंसर क्या है? Two. Now next question 166, separation of power is a famous theory of separation of power. This question is also from history NCERT. शक्ति, शक्ति का विभाजन, सेपरेशन ऑफ पावर। देखिए तो इसमें मैक्सिमम जो क्वेश्चन है, मैं भी क्लास के दौरान बच्चों को बताया भी था कि चैप्टर 1, 2 एंड 3 यहीं से मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज हैं क्वेश्चन पूछे जाने के S.ST में। आप देखिए शक्ति का बंटवारा, सेपरेशन, विभाजन किससे रिलेटेड है, तो Montesquieu, chapter number 1। Is that clear बच्चों? चलिए अब पहुंचते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अब पहुंचते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन में। अब देखो, now the socialist leader sought to build a cooperative community, New Harmony was, ठीक है, न्यू हार्मनी। यह इस क्वेश्चन का आंसर हुआ बच्चों Robert Owen. Basically he was an industrialist. ये क्या थे, एक बहुत ही बड़े उद्योगपति थे, लेकिन लिबरल थे, उदार थे, लिबरल थे और उदार थे यह, ठीक है। नाउ इसका सही आंसर क्या हुआ? The socialist leader sought to build a cooperative community, New Harmony was Robert Owen. और खासियत ये कि इन्होंने यूटोपियन, इन्होंने यूटोपियन मतलब एक ऐसा मतलब कि स्वप्न था यह जो सच नहीं हुआ, बनाया था इन्होंने, लेकिन after all American education system तो सुधरी है इससे। इसका सही आंसर क्या होगा? 167 का सही आंसर क्या हुआ? तो option number 2 Robert Owen. Now अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। द मार्सेलिस इज, मार्सेलिस इज ये बताने की जरूरत है नहीं, फ्रेंच रिवॉल्यूशन में आप लोगों ने पढ़ा ही होगा, बार बार पढ़ा होगा। यह क्या है, जैसे कि हमारे यहाँ का नेशनल एंथम जन गण मन हुआ, वैसे फ्रांस का यह क्या है, नेशनल एंथम है। इज दैट क्लियर बच्चों? चलिए अब हम पहुंचते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 169, 169 चेना। Chena is a traditional shifting agriculture of shifting agriculture जान ही रहे हैं आप, slash and burn. One season में, एक सीजन में एक जगह खेती करो, कल्टीवेशन करो, फिर अगले सेशन में, अगले म-, ईयर, एग्रीकल्चर ईयर में क्या करेंगे, मूव कर जाएंगे, शिफ्ट कर जाएंगे। और वो जो पिछली फसल थी, जो प्रीवियस फसल था, कल्टीवेशन था, उसे हम क्या करते हैं, बर्न कर देते हैं, जला देते हैं, ठीक है, जो कि बाद में अगले साल वो क्या हो जाता है, मैन्योर्स का काम करता है। तो इसका देखिए यहाँ पे चेना, चेना ये क्या है, शिफ्टिंग एग्रीकल्चर है। कहाँ का है यह, श्रीलंका का। कहाँ का है बच्चों, श्रीलंका का। Is that clear? याद रखिएगा इसे। Now, now 170, 170 forest communities of Chota Nagpur rebelled against the changes under leadership of, किसके लीडरशिप के अंडर में हुआ, किसके लीडरशिप में हुआ, तो आप लोग सभी लोग जान ही रहे होंगे, बिरसा मुंडा। छोटा नागपुर में इन्हें भगवान का दर्जा मिला हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर बच्चों 170 का सही आंसर क्या हुआ, 2। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन 171 में द चर्च एक्सट्रैक्टेड, देखिए चर्च टैक्स लगाता था किस पे, पेजेंट्स क्लास पे, भूमिहीन किसानों पे, लैंडलेस फार्मर्स पे, उसे क्या कहा गया, पढ़े होंगे आप एनसीईआरटी फर्स्ट में ही, फर्स्ट लेसन में ही है, तो ठीक है, ठीक है। इसका सही आंसर क्या होगा, 4। वन हंड्रेड सेवेंटी वन का correct answer is 4। Now, now बच्चों 172 में आ जाते हैं हम। 172 में देखिए, which of the following Indian state has international boundary with 3 countries, ठीक है। असम में देखो, असम में क्या है, ये 5 स्टेट से घिरा हुआ है। इसमें सबसे सही आंसर क्या है, सिक्किम। एक सिक्किम ही है जिसके क्या है, कॉमन कितने हैं, 3 कंट्रीज से वो इंटरनेशनल बाउंड्री है। वो क्या क्या हुआ, तो नेपाल, नेपाल हुआ, China and Bhutan, and Bhutan. Is that clear? China, Nepal, Nepal, China and Bhutan. Is that clear? एक यही एक स्टेट है हमारा इंडियन स्टेट जो कि इन तीन इंटरनेशनल बाउंड्रीज इनके जुड़ा हुआ है तीन देशों के साथ। वो कौन कौन है, तो नेपाल, चाइना और भूटान। चलिए बच्चों अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन में पहुंचते हैं, दैट इज 173। Now which is the largest inhabited river and island of the world. Geography में पढ़ा होगा, सीधे NCERT do you know, do you know box में दिया हुआ है, वहां पे इमेज भी दी, दी हुई है। ब्रह्मपुत्रा रिवर में है, ब्रह्मपुत्रा नदी में है क्या, माजुली आइलैंड। इसे एक शहर का, इसे एक डिस्ट्रिक्ट के भी रैंक मिले हुए हैं, ठीक है। तो लार्जेस्ट इनहेबिटेड रिवर island क्या हुआ ऑफ द वर्ल्ड, तो माजुली आइलैंड, जो कि किसमें है, ब्रह्मपुत्रा में, असम में है। Is that clear? तो 173 का सही आंसर क्या हुआ, तो 4। नाउ बच्चों 174, क्वेश्चन नंबर 174 में आ जाइए।
174 में which of the following river flows through a rift valley. Rift valley, अब यहाँ पे बच्चों देखिए जिनका कॉन्सेप्ट जिन बच्चों का ये क्लियर होगा कि रिफ्ट वैली, वैली क्या हुआ, तो दो उच्च भूमि, टू हाईलैंड्स, दो हाईलैंड्स के बीच में कुदरतन बना होता है एक लो लैंड, इज दैट क्लियर। तो ये जो और एक सीधी रेखा में लीनियर फॉर्म में होती है, लीनियर फॉर्म में फॉर्मेशन होता है दो अपर लैंड हाईलैंड के बीच में, और that is called, that is वहां पे क्या फॉर्मेशन होती है, रिफ्ट की फॉर्मेशन होती है, रिफ्ट वैली बनता है। तो इसका सही आंसर क्या है, नर्मदा। नर्मदा और तापी ये दो नदियां हैं, नर्मदा और तापी ये दो नदियां हैं जहां पे क्या होता है, रिफ्ट वैली फॉर्मेशन है इन नदियों के माध्यम से। River flows through a rift valley, मतलब रिफ्ट घाटी से क्या होता है बच्चों, नर्म-, नर्मदा और तापी ये दो नदियां का फ्लो होता है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर बच्चों 175 में हम पहुंचते हैं। 175, Tamil Nadu coast get a large, large portion of its annual rainfall during which month? उम्मीद है सारे बच्चों ने सही जवाब दिया होगा। ये क्या होता है, अक्टूबर नवंबर में जब नॉर्थ इंडिया में, जब नॉर्थ इंडिया में बरसात समाप्त हो जाती है तब वो वहां पे तमिलनाडु के कोस्टल तटवर्ती इलाकों में, तटवर्ती इलाकों में क्या होता है, अक्टूबर और नवंबर में बरसात होती है। तो one seventy, one seventy five का बच्चों जो करेक्ट आंसर है वो है 4। Now in the next question, अब देखिए 176, which type of vegetation does rubber belongs to? तो ट्रॉपिकल एवरग्रीन, ट्रॉपिकल उष्णकटिबंधीय सदाबहार, उष्णकटिबंधीय क्या हुआ, सदाबहार में ये होती है। ट्रॉपिकल एवरग्रीन में रबर का बहुत ज्यादा प्रोडक्शन होता है। ये एनसीईआरटी किताब में ज्योग्राफी में ये सारी चीजें दी गई हैं। यदि आप लोगों ने ध्यान से पढ़ा होगा तो इसमें कुछ भी दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, आप लोग कर लिए होंगे। सभी बच्चे मैं जानता हूं सही किया ही होगा सही बच्चों ने। अब क्वेश्चन नंबर 177 पे हम आ जाएं। 177 में which one of these are not a biosphere reserve in India? बच्चों मानस, सिमलीपाल और पन्ना ये सभी क्या हैं, तो बायोस्फीयर रिजर्व हैं। इसमें सिर्फ दुधवा नेशनल पार्क ऐसा है जिसे बायोस्फीयर रिजर्व नहीं मिला हुआ है यह रैंक। इट मींस कि क्वेश्चन नंबर 177 का सही आंसर क्या हुआ, तो 4। Now in next question, in next question बच्चों अब हम देखते हैं which Indian state has the highest population density. Highest population density की जब बात की जाती है तो हम बिहार लेते हैं। बिहार का कितना है, 1102 पर स्क्वायर किलोमीटर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हुआ, 1। 178 का सही आंसर क्या हुआ, 1। नाउ 179 नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। The outermost range of Himalaya, आप लोगों ने पढ़ा होगा ग्रेट हिमालय, ग्रेट हिमालय में पढ़ाई होगा एनसीईआरटी में, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल, ठीक है। और सबसे नीचे जो आउटरमोस्ट रेंज है, आउटरमोस्ट रेंज ऑफ क्या है हिमालय का, क्या है वो शिवालिक है। तो इसका सही आंसर क्या हुआ, 179 का ऑप्शन नंबर 1, यह क्या हुआ, सही आंसर हुआ। नाउ 180।
180 में आ जाओ कि in which of the following state is Jim Corbett National Park. Jim Corbett National Park, ठीक है, वो कहाँ लोकेटेड है? उत्तराखंड में, उत्तराखंड में रामनगर के पास, ठीक है, रामनगर डिस्ट्रिक्ट के पास। Is that clear? तो अब आप देखिए व्हिच ऑफ, इस क्वेश्चन का जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ हुआ? उत्तराखंड में हुआ, ठीक है। ये आप सब, सभी लोगों ने सही किया होगा, मैं जानता हूं। 181 में आ जाइए, क्वेश्चन नंबर 181 में आ जाइए बच्चों कि the highest peak in Eastern Ghat, highest peak in Eastern Ghat पढ़ा होगा, ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट कहाँ के मिलते हैं? तो नीलगिरी के माउंटेन पे आके मिलते हैं। ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट कहाँ आके मर्ज होते हैं? तो नीलगिरी के माउंटेन पे। The highest peak of Nilgiri mountain is Doddabetta, the highest peak. But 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 बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया है? Highest peak in Eastern Ghat and that is in Orissa. Orissa, यह क्या है इसका सही आंसर? महेंद्रगिरी, महेंद्रगिरी, ठीक है। इन आवर मैथोलॉजी ऐसा कहा गया कि महेंद्रगिरी पे ही परशुराम ने तपस्या की हुई थी, महेंद्रगिरी में ही। ना बच्चों, in the next question 182, question number 182 पे आ जाओ। The Vembanad lake is located in the state of, ठीक है। यह क्वेश्चन अभी तक जितना भी क्वेश्चंस आए हैं उसमें सम, यह मायने ये रखता है, यह कुछ नया दिख रहा है। अब तक जो क्वेश्चन आपने देखा होगा वो लगभग कभी ना कभी किसी न किसी फॉर्म में आपने सुन रखा है, पढ़ रखा है, वो सारी एनसीईआरटी में एज इट इज दी गई है। अब इस क्वेश्चन का देखिए, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? तो केरला। इसका सही आंसर क्या हुआ? तो केरला। नाउ अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन में इंटर करते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर 183। आज 10 दिसंबर है, आज आपका mvpp एग्जाम हुआ और इस क्वेश्चन का भी आंसर यही है, 10 दिसंबर, ठीक है। The human rights day celebrated कब? तो 10 दिसंबर। तो सही आंसर क्या हुआ 183 का? 1। 183 का क्या हुआ आंसर? 1। आज 10 दिसंबर भी है। चलिए, हम्म, तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 184, पार्लियामेंट मीन्स, संसद किसे कहते हो? तो संसद में तीन चीजें मिलकर बनती है संसद। पार्लियामेंट में जो फॉर्मेशन होती है वो तीन चीजों से है, ठीक है। Not of prime minister, prime minister या तो वो लोकसभा या राज्यसभा में से किसी के पार्ट होंगे। इसका सही आंसर क्या है? लोकसभा, राज्यसभा एंड प्रेसिडेंट, ये तीन मिलकर के क्या बनाते हैं? पार्लियामेंट बनाते हैं। Is that clear? इसका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 84 का? तो 1। 185, 185 में which fundamental rights prohibit the child labour? Child labour मतलब कि 14 ईयर्स, 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को हम किसी भी खतरनाक, किसी भी डेंजरस, किसी भी इंडस्ट्रियल वर्क में, इनफैक्ट आप डोमेस्टिक वर्क में भी नहीं रख सकते हैं 14 ईयर्स से कम उम्र के बच्चों को। इसका यह कहाँ लिखा गया है? संविधान के कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल 24। Is that clear? तो क्वेश्चन नंबर 185 का सही ऑप्शन क्या हुआ? 2, यानी कि, यानी कि।
एटी फाइव का सही आंसर क्या हुआ? आर्टिकल 24। अब बच्चों पहुंचते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 186, ठीक है। The electoral constituencies for the Lok Sabha are based on, जब, जब संविधान बनी, जब संविधान बन के तैयार हुआ और जो इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसी बनते हैं, निर्वाचन क्षेत्र बनते हैं, वह किस पे, वह कौन से फैक्टर हैं, किस पे बनता है? क्या धर्म के आधार पे बनता है? नहीं। जाति के आधार पे बनता है? तो नहीं। वह किसके आधार पे बनता है? बेस्ड ऑन पॉपुलेशन। 10 लाख पे एक कॉन्स्टिट्यूएंसी, ठीक है, एक लोकसभा सीट या एक कोई भी निर्वाचन क्षेत्र बनता है तो वह किसका है फैक्टर? फैक्टर कौन सा है? तो जनसंख्या, पॉपुलेशन। Is that clear? बच्चों पहुंचते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नाउ देखिए, political parties, what is the role of the political parties in democracy? Political parties है, इसके रोल पूछे जा रहे हैं। तो क्या इसका फर्स्ट ऑप्शन देखिए, टू प्रमोट डिक्टेटरशिप, क्या तानाशाही को बढ़ावा देगा? एकदम नहीं भाई। To represent the interest of the ruling class, जो शासक है, जो पीएम साहब हैं, जो कैबिनेट मिनिस्टर हैं, उनकी हित की बात करेगा? एकदम नहीं। तो क्या बात क्या करेगा? यहां पे होगा पार्टिसिपेट, पार्टिसिपेशन होती है, भागीदारी होती है। किसकी भागीदारी होती है? आम लोगों की भागीदारी होती है, ठीक है। उन्हें, उन्हें क्या दिया जाएगा? एक अपॉर्चुनिटीज दिया जाएगा। तो to provide opportunities for citizens to participate in politics. तो सही आंसर क्या हुआ बच्चों 187 का? 3। सही आंसर क्या हुआ 187 का? 3। Now the next question, the power to amend the Indian constitution is vested in, मतलब संशोधन, संशोधन का अधिकार किनके पास है? लोकसभा, राज्यसभा, फिर कहां जाती है वो? प्रेसिडेंट। पहले लोकसभा में, फिर राज्यसभा में, फिर प्रेसिडेंट साहब के पास। तो क्या होगा? Lok Sabha, Rajya Sabha and president is the part of parliament. इसका सही आंसर क्या हुआ 188 का? 3। 188 का सही answer 3। Now next question, what is the name of the China's parliament? Clearly लिखा हुआ है, क्लियरली लिखा हुआ है आपके किताब में, ठीक है। डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स बुक में क्लियरली मेंशन्ड है, नेशनल पीपल्स कांग्रेस, ठीक है। What is the name of the Chinese parliament, China's parliament? तो इसका आंसर है आंसर ऑप्शन नंबर 4, 189 का option number 4। Now the next question बच्चों, यहां पे देखिए, in which fundamental rights the right to education is inherent. Right to education, right to education ये किसमें है? आर्टिकल 21 ए में, ठीक है। आर्टिकल 21, उसमें एक सब क्लॉज दे दिया गया ए, और यह घटना है 2005 की, ठीक है। इंप्लीमेंटेशन कब हुआ राइट टू एजुकेशन? तो 1 अप्रैल 2008। Is that clear? Introduce कब किया गया? तो 2005 में। अमेंडमेंट होते हुए, एक्ट बनते हुए फाइनली यह क्या हुआ?
फर्स्ट अप्रैल 2008 से यह हिंदुस्तान में लागू हो गया। क्या? तो शिक्षा का अधिकार आरटीई, और इसमें किसमें शामिल किया गया है? तो आर्टिकल 21 ए। तो 190 का सही आंसर क्या हुआ? तो ऑप्शन नंबर 3। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। When the socialist and secular war, देखो समाजवाद और धर्मनिरपेक्षता हमारे प्रियम्बल में भी है। प्रियम्बल में जब आप प्रियम्बल को पढ़े होंगे, पढ़े ही होंगे, आप लोग बहुत अच्छे बच्चे हैं, तो प्रियम्बल में समाजवाद और सेक्युलर, सोशलिस्ट एंड सेक्युलर ये लिखा गया है, मेंशन किया गया है। ये कब किया गया, किस अमेंडमेंट से? तो इसका आंसर भी है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट, बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। कब किया गया, व्हेन? तो 1976। तो सही आंसर क्या होगा? 199, 191 का सही आंसर ऑप्शन नंबर 3। चलिए नेक्स्ट, अब नेक्स्ट क्वेश्चन में पहुंचते हैं बच्चों हम 192। What is the role of the judiciary in a democracy? What is the role of the judiciary in democracy? लोकतंत्र में, प्रजातंत्र में न्याय व्यवस्था की, न्यायपालिका की क्या भूमिका है, इसके क्या रोल है? तो भाई बिल्कुल सही। अब मोस्ट अप्रोप्रिएट देखिए, to provide justice, to provide justice and protect the rights of citizen. जो आम व्यक्ति हैं, नागरिक हैं, उनके अधिकारों का क्या हो, संरक्षण हो, प्रोटेक्शन हो, और उन्हें क्या मिले, न्याय मिले, जस्टिस मिले। यही तो है जुडिशरी का काम, लोगों को जस्टिस दिलवाना और उनके जो अधिकार हैं, उनके राइट हैं, उनको सुरक्षा देना। इसका सही आंसर क्या होगा, मोस्ट अप्रोप्रिएट क्या होगा बच्चों दिए गए विकल्पों में? तो 192 का 3। Now the next question is, What is the minimum age requirement for the contest elections in Lok, uh, to the Lok Sabha in India? Lok Sabha में क्या आप सांसद बनते हैं, एमपी। अब एमपी के लिए न्यूनतम मिनिमम एलिजिबिलिटी क्या है? तो थ्री फैक्टर्स हैं। तो फर्स्ट फैक्टर क्या है, मतलब वो तो सिटीजन ऑफ इंडिया होना ही चाहिए, भारतीय नागरिकता होनी चाहिए, ठीक है, ये सब तो है, मानसिक रूप से स्वस्थ होना चाहिए, दिवालिया नहीं होना चाहिए, ये सब सारी चीजें फैक्टर्स तो हैं। लेकिन इसके अलावा यदि एज की हम फैक्टर को देखें तो वह 25 वर्ष है। It means the correct option is number 1 of 193, 25 years. ठीक है, तो बच्चों 193 का option number 1। Now next question 194। 194 में देखिए ग्रीन रिवॉल्यूशन, हरित क्रांति। अब हरित क्रांति का किसमें हुआ था, किससे संबंधित है वो? हरित क्रांति का संबंध किससे? अब मिल्क प्रोडक्शन से क्या था, तो व्हाइट रिवॉल्यूशन था, ठीक है।
श्वेत क्रांति दूध के उत्पादन से, इसमें क्या किया गया? हरित क्रांति में अनाज, अनाज पे ज्यादा फोकस, फोकस किया गया, तो ग्रेन प्रोडक्शन। इसका सही आंसर क्या होगा 194 का? Option number 2। Now next question 195, which state is associated with Amul? Amul आप देखिए एनसीईआरटी में क्लियरली लिखा हुआ है सिविक्स में, Amul Anand milk union limited. यह आनंद कहाँ है? आनंद कहाँ है? गुजरात में है। ये कोऑपरेटिव सोसाइटी जब आप, आप लोग पढ़े होंगे तो कोऑपरेटिव सोसाइटी का या कॉपरेट, कॉपरेशन कोऑपरेटिव का जो बिगेस्ट एग्जाम्पल है, सबसे सुंदर एग्जाम्पल लिया गया है हिंदुस्तान में, वो है अमूल का, आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड। इसका सही आंसर क्या होगा बच्चों? तो गुजरात। तो क्वेश्चन नंबर 195 का option number 2 is the correct answer. Now move to the next question. Which of the following is an example of tertiary sector? Tertiary sector देखिए, टर्सरी सेक्टर किससे रिलेटेड है? सर्विस सेक्टर से है, सेवा के क्षेत्र से है। तो सेवा के क्षेत्र किसमें है? दिए गए विकल्पों में देखो आप, only education is will comes in सेवा क्षेत्र, will comes in service sector. That's why 196 का सही आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर 3 एजुकेशन। चलिए बच्चों अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 197, which of the following is fixed capital? Fixed, देखो फिक्स्ड है, यदि आपको इस क्वेश्चन का आंसर नहीं भी आता होता आया हो तो ऑड मैन आउट करके आप निकाल सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे अब 2 3 4 तो मूव कर सकता है, एक यही है जो मूव नहीं कर सकता। Option number 1 tools and machine, तो इसका सही आंसर क्या होगा? Which of the following is fixed capital? Fixed capital क्या है? तो tools and machine. Is that clear? तो 197 का सही आंसर क्या हुआ? तो option number 1। Now next, where did the most devastating famine, अकाल, सबसे बड़ी अकाल जिसने लाखों लोगों को मार दिया था 1943 में, ये कहां आया? अच्छा, इससे पहले जस्ट देखोगे तो बिहार में आया था। बिहार, अब बिहार, हाँ, इससे पहले उस वक्त भी तो बंगाल ही था, बंगाल से तो जुड़ा हुआ इलाका था वो। इसका सही आंसर है option number 4 Bengal. Just quit India movement के बाद एक मतलब लाखों लोगों को यह निगल गया इस अकाल ने। तो सबसे जो बड़ी फेमाइन आई थी वह बंगाल में 1943। तो इसका सही आंसर क्या हुआ 198 का? ऑप्शन नंबर 4। बच्चों now 199, next question, the increase in the unemployment, बेरोजगारी की समस्या बढ़ती जाए बढ़ती जाए, ठीक है, यह किस चीज का इंडिकेशन है, किस टाइप का इकोनॉमी का? तो यह मिक्स्ड का नहीं है, कैपिटलिज्म का नहीं है, यह किसका है? डिप्रेस्ड इकोनॉमी है।
ठीक है, डिप्रेस्ड इकोनॉमी में लोगों को नौकरी नहीं मिलती है, ठीक है, बेरोजगारी की समस्या सबसे विकट होती है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है 199 का? Option number 3। Now next question, next question देखिए, सर्व शिक्षा अभियान, सर्व शिक्षा अभियान हैज बीन, सर्व शिक्षा अभियान का लोगो भी है ना, शिक्षार्थ आइए सेवार्थ जाइए। देखा होगा स्कूलों के गेट के आगे मेन गेट पे लिखा होता है, दीवारों पर लिखी होती है, सर्व शिक्षा अभियान में ही शिक्षार्थ आइए सेवार्थ जाइए। तो इसका सही आंसर क्या है? Launch for the children of which group? तो 6 टू 14 ईयर। इट मीन्स कि 200 का, 200 का जो सही ऑप्शन है वो है 3। Is that clear? उम्मीद है बच्चों आप सबों का एग्जाम बहुत अच्छा गया होगा। आप लोग मिलाइएगा, क्रॉस चेक कीजिएगा।